हेलो फ्रेंड्स आज हम क्लास सिक्स हिंदी का फ़र्स्ट चैप्टर यानी कि पहला जो है वो हमारी पोयम है, ये हम करेंगे, इसको पहले हम समझेंगे, फिर इसके जो एक्सरसाइज और इसके क्वेश्चन आंसर्स है वो करेंगे। वह चिड़िया जो, ये चिड़िया के ऊपर पोयम दे रखी है, वह चिड़िया जो चोंच मारकर दूध भरे जूंडी के दाने रुचि से, रस से खा लेती है, वह छोटी संतोषी चिड़िया नीले पंखों वाली मैं हूँ, मुझे अन्न से बहुत प्यार है। इस चैप्टर को, इस पोयम को करने से पहले मैं आपको बता देती हूँ कि यहाँ पे हमें बता रखा है कि इसके अंदर जो कवि है, जिसने लिखी है, केदारनाथ अग्रवाल, कवि ने बताया कि उसके स्वभाव में मतलब वो एक सोच रख रहा था नीले पंखों वाली छोटी चिड़िया के बारे में। वो सोच रहा था कि वो छोटी सी चिड़िया है, नीले रंग की है, वो बहुत संतोषी है मतलब धीरज धरने वाली है, अन्न को बहुत प्यार करती है। वह अपने पन के साथ कंठ खोलकर पुराने घने वन के बरोक बेरोक गाती है, मुँह बोली है और अकेली एकांत में भी उमंग में रहती है। उफनती नदियों के विषय में जानकर भी जल की मोती सी बूंदों की चोंच में भर लाती है। मतलब कि ये जो जितनी भी ये हम पोयम पढ़ेंगे, अभी कविता पढ़ेंगे, ये एक कवि की क्या है, सोच है। उसके उसके मन में ख्याल आया, उसके मन में एक विचार आया जिसके ऊपर उसने ये कविता लिखी है। और जो ये कविता है, उसने जो है मनुष्य के महत्वपूर्ण गुणों को उजागर किया, यानी कि इस कविता के द्वारा उसने मनुष्य के जो महत्वपूर्ण गुण है उनको उजागर किया है। ठीक है, किस तरीके से उजागर किया चिड़िया के द्वारा कविता में इसके अंदर, तो हम वो हम देखते हैं। जैसे मैंने बोला, वे चिड़िया जो चोंच मारकर दूध भरे जूंडी के दाने रुचि से रस में खा लेती है। इसका मतलब यह है कि नीले पंख वाली चिड़िया जो है वो कहती है कि वे दूध से युक्त, यानी कि जो वो दाने खाती है, दूध से युक्त यानी कि ज्वार और बाजरा के जो दाने हैं वो अध पके, आधे पके दाने मन से और स्वाद लेकर खाती है। ठीक है, वह छोटी संतोषी चिड़िया नीले पंखों वाली मैं हूँ। वो कहती है कि वह वह संतोषी है, मतलब बहुत धीरज धरने वाली है, थोड़े से दाने खाकर भी वो तृप्त हो जाती है, सेटिस्फाइड हो जाती है। उस चिड़िया के पंख नीले हैं। मुझे अन्न से बहुत प्यार है, उसे अनाज से बहुत प्यार है। अब जो ये पैराग्राफ है छोटा सा, ये कैसे मनुष्य के साथ जुड़ा हुआ है? इसमें हमें अन्न से प्रेम, यानी कि जो हम खाना खाते हैं, जो अन्न हम खाते हैं उससे प्रेम और आदर करने की सीख देती है, क्योंकि अन्न हमें ताकत देकर जीवन देता है। ठीक है, तो इस पैराग्राफ से मनुष्य के साथ कैसे जोड़ा कि वो हमें अन्न से प्रेम, जो हम खाना खाते हैं उससे हमें प्रेम रखना चाहिए, उसको वेस्ट नहीं करना चाहिए और अन्न से हमें ताकत मिलती है। वह चिड़िया जो कंठ खोलकर बूढ़े वन बाबा की खातिर रस उंडेल कर गा लेती है, वह छोटी मुँह बोली चिड़िया नीले पंखों वाली मैं हूँ, मुझे विजन से बहुत प्यार है। अब नीले पंखों वाली चिड़िया कहती है कि मैं तेज मधुर यानी कि मीठे स्वर में गाने वाली चिड़िया मैं ही हूँ। मैं सभी की चिर परिचित मतलब कि अर्थात अपनी, मैं सबको जानी पहचानी हूँ, मैं सबको जानती हूँ, ठीक है, यानी कि मुँह बोली मतलब सबको जानने पहचानने वाली हूँ। मेरे सभी गीत जो हैं वो बूढ़े वन बाबा को समर्पित हैं, क्योंकि वो बूढ़े वन के अंदर रह रही है, तो जितने भी मैं गीत गाती हूँ वो सारे मेरे बूढ़े वन बाबा को समर्पित हैं। मैं एकांत से बहुत प्यार करती हूँ, यानी कि वो अकेली रहती है लेकिन उसको वो भी बहुत अच्छा, उसमें भी वो खुश होती है। मैं एकांत से बहुत प्यार करती हूँ। मानव रूपी स्वभाव, अब इसको किस तरीके से जोड़ा हुआ इंसान से कि जो मनुष्य होता है, चिड़िया की जो प्रकृति है प्रेम करना, सबसे प्रेम करना। अब वो क्या करती है, वन से प्रेम करती है वो, क्योंकि वो जो गाना गा रही है उस वन को समर्पित कर देती है जो, ठीक है। प्रेम करना और एकांत में भी खुश रहना, ये जो है हमें सिखाता है। इस पैराग्राफ से हम सीखते हैं कि हमें दूसरों से प्यार करना चाहिए, अगर हम अकेले हैं तब भी हमें खुश रहना चाहिए। वह चिड़िया जो चोंच मारकर चढ़ी नदी का दिल टटोलकर जल का मोती ले जाती है, वह छोटी गार बिली चिड़िया नीले पंखों वाली मैं हूँ, मुझे नदी से बहुत प्यार है। अब इसमें जो चिड़िया है वो कहती है कि मैं वही छोटी चिड़िया हूँ जो उफनती नदी से, यानी कि जो उफनती नदी की बात हो रही है यहाँ पे, कि मैं वही छोटी चिड़िया हूँ जो नदी से पानी के मोती, मतलब छोटे छोटे पानी के मोती, क्योंकि उसकी चोच बहुत छोटी होती है, उसमें लेकर उड़ जाती हूँ, थोड़ा थोड़ा पानी लेकर मैं उड़ जाती हूँ। मुझे अपने इस साहसपूर्ण कार्य पर, जो भी वो काम करती है, साहस वाला कार्य, छोटी छोटी बूंदे पानी की लेके जाना, तो उस पर मुझे बहुत गर्व है, मुझे नदी से भी बहुत प्यार है। तो इस, इन पंक्ति से हम क्या सीखते हैं? इनसे हम ये सीखते हैं कि हमें किसी भी परिस्थिति में, चिड़िया जो है बताती है कि विपरीत परिस्थितियों में भी हिम्मत हमें नहीं हारनी चाहिए। वो हमें इस चीज की प्रेरणा देती है कि हमें मुश्किल समय में भी हिम्मत नहीं हारनी चाहिए, हमें नदियों से जो प्रेम करना चाहिए, प्रेम करने का वो संदेश देती है, क्योंकि नदियां जो हैं वो विकास में और प्राचीन मतलब पुराने समय से हमारी जो है वो सहायक रही हैं। तो हमें नदियों से प्यार करना चाहिए और हिम्मत नहीं हारनी चाहिए। तो इस तरीके से केदारनाथ अग्रवाल जो कवि है, उन्होंने इस पोयम के थ्रू, इस कविता के थ्रू जो है मनुष्य को बताया है कि हमें किस तरीके से काम करना चाहिए, जीवन हमें कैसे जीना चाहिए, उसके महत्वपूर्ण गुणों को जो है वो उजागर किया है। ठीक है, तो इसमें फर्स्ट क्वेश्चन आ जाता है फिर कविता से। कविता पढ़कर तुम्हारे मन में चिड़िया का जो चित्र उभरता है उस चित्र को कागज पे बनाओ। यानी कि फर्स्ट क्वेश्चन में तो आपको एक चिड़िया की पिक्चर बनानी है। ठीक है, सेकंड क्वेश्चन में तुम्हें कविता का कोई और शीर्षक, तुम्हें कविता को कोई और शीर्षक देना, जैसे कि इस कविता का शीर्षक तो यह है कि वह चिड़िया वह चिड़िया जो, ये तो शीर्षक इन्होंने दे रखा है, लेकिन हमें कोई और देना है। तो वह शीर्षक देना चाहोगे तो कौन सा दोगे, वो हमें बताना है इसमें आप। कविता का शीर्षक हो सकता है नन्ही चिड़िया, मुँह बोली चिड़िया या गर्बिली चिड़िया, ये हो सकता है। ठीक है? उसके बाद नेक्स्ट आ जाता है क्वेश्चन नंबर थ्री इस कविता के आधार पर बताओ कि चिड़िया को किन किन चीज़ों से प्यार है। कविता से ज्ञात होता है कि उसे अन्न से अनाज, विजन मतलब एकांत और नदी से प्यार है। वह दूध भरे ज्वार, बाजरे के दाने चाव से, यानी कि रुचि पूर्वक और स्वाद से खाती है। सुनसान जंगल में एकांत में भी वह उमंग से गाती है। उफनदी नदी से जल की बूंदें अपनी चोच में भरकर वह उड़ जाती है। क्वेश्चन फोर, आशय स्पष्ट करो, रस उंडेल कर गा लेती है, ये हमें इसको स्पष्ट करना है। रस उंडेल कर गा लेती है मतलब छोटी चिड़िया मधुर स्वर में गाती है, उसके स्वर यानी कि आवाज़ की मधुरता वातावरण में रस घोल देती है। ख है, चढ़ी नदी का दिल टटोलकर जल का मोती ले जाती है। इसको एक्सप्लेन करना है। चिड़िया अपनी चोंच में जल से भरी उफ नदी नदी के बीच से पानी की बूंद लेकर उड़ जाती है। ऐसा लगता है जैसे वह नदी के हृदय से मोती लेकर उड़ी जा रही है। ठीक है? उसके बाद है अनुमान और कल्पना। कवि ने नीली चिड़िया का नाम नहीं बताया। वह कौन सी चिड़िया रही होगी? इस प्रश्न का उत्तर जानने के लिए पक्षी वैज्ञानिक सलीम अली की पुस्तक भारतीय पक्षी देखो। इनमें ऐसे पक्षी भी शामिल हैं जो जाड़े में एशिया और उत्तरी भाग और अन्य ठंडे देशों में भारत आते हैं। उनकी पुस्तक को देखकर तुम अनुमान लगा सकते हो कि इस कविता में वर्णित नीली चिड़िया शायद इनमें से कोई एक रही होगी। नीलाकंठ, छोटा किलकिलाता, किलकिला, सॉरी, नीलाकंठ, नीलकंठ, छोटा किलकिला कबूतर और बड़ा पतरिंगा। अब ये कविता में वर्णित चिड़िया संभवतः नीलकंठ है, ठीक है? ये हमने इसको अपनी तरफ़ से लिखा है कि हो सकता है वो नीलकंठ चिड़िया हो, जिस तरीके से उन्होंने हमें बताया है। नीचे कुछ पक्षियों के नाम दिए गए हैं, उनमें यदि कोई पक्षी एक से अधिक रंग का है तो लिखो उस, उसके किस हिस्से का रंग कैसा है। जैसे तोते की चोंच लाल और शरीर हरा है। अब जैसे यहाँ पे मैना, कौवा, बत्तख और कबूतर दे रखे हैं तो मैना काले रंग की होती है, उसकी चोंच पीली होती है। कौवा पूरा शरीर काला होता है, बत्तख सफ़ेद रंग की होती है, उसकी चोंच पाँव पीली होते हैं, उसकी चोंच और पाँव पीले होते हैं। कबूतर सफ़ेद और घूसर रंग का होता है।
क्वेश्चन नंबर थर्ड, कविता का हर पंत वह चिड़िया जो से शुरू होता है और मुझे बहुत प्यार है पर खत्म होता है। तुम भी इन पंक्तियों का प्रयोग करते हुए अपनी कल्पना से कविता के कुछ नए पंथ जोड़ो। इनके अपनी तरफ़ से कविता लिखनी है आपको इस टाइप से, जो वह चिड़िया से शुरू हो और बहुत प्यार है पे खत्म हो। वह चिड़िया जो फुद फुदाकर नीले गगन की सीमा पाने पंख पसारे उड़ जाती है, वह छोटी फुर्तीली चिड़िया नीले पंखों वाली मैं हूँ, मुझे गगन से <clears throat> बहुत प्यार है। <clears throat> Sorry. वह चिड़िया जो रोज सवेरे नियत समय आँगन में तेरे तुझे उठाने आ जाती है, चूचू करती छोटी चिड़िया नीले पंखों वाली मैं हूँ। ठीक है, मुझे सुबह से बहुत प्यार है। यानी कि देखो हमने वही लिखा है कि वह चिड़िया है शुरू होता है, बहुत प्यार है पे खत्म, वह चिड़िया जो और बहुत प्यार है पे खत्म होता है। अब इसका फोर्थ क्वेश्चन देखते हैं। तुम भी ऐसी कल्पना कर सकते हो कि वह फूल का पौधा जो पीली पंखुड़ियों वाला महक रहा है, मैं हूं, उसकी विशेषताएँ मुझमें हैं। फूल के बदले वह कोई दूसरी चीज भी हो सकती है जिसकी विशेषताओं को गिनते हुए तुम उसी चीज को अपनी समानता बता सकते हो। ऐसी कल्पना के आधार पर कुछ पंक्तियाँ लिखो। तो उस ऐसी कल्पना के आधार पर हम कुछ पंक्तियाँ लिखी यहाँ पे। वह फूल का पौधा जो हवा झुलाता, आँगन में खड़ा मुस्कुरा रहा है, खुशबू अपनी फैला रहा है, वह पीली पंखुड़ियाँ वाला पौधा मैं हूँ, मुझे हवा से बहुत प्यार है। जैसे पहले क्या था, चिड़िया से स्टार्ट हो रहा था, अब उन्होंने बोला अपनी तरफ़ से आपको ये लिखना है। जैसे कि यहाँ पे फूल का फूल का पौधा जो, वह फूल का पौधा जो, यहाँ से स्टार्ट करना है, वह फूल का पौधा जो, ठीक है, ऐसे स्टार्ट करना है। नीली जो पीली पंखुड़ियाँ वाला महक रहा मैं हूँ, इस टाइप से जो लिखना है, उसकी विशेषता मुझमें है, ऐसे आगे लिखना है। वह फूल का पौधा जो हवा झुलाता, आँगन में खड़ा मुस्कुरा रहा है, खुशबू अपनी फैला रहा है, वह पीली पंखुड़ियों वाला पौधा मैं हूँ, मुझे हवा से बहुत प्यार है। वह फूल का पौधा जो खिलता मुरझाता, पर खुशबू से नाता सदा निभाता, मुरझाने पर भी खुशबू ही देता है, वह पीली पंखुड़ियों वाला पौधा मैं हूँ, मुझे खुशबू से बहुत प्यार है। ठीक है, तो यहाँ पर आगे हम इसके करते हैं। ये हमें दे रखा है भाषा की बात। पंखों वाली चिड़िया, ऊपर वाली दराज, नीले पंखों वाली चिड़िया, ये सब क्या है, ये हमें विशेषता बताए, किसकी, संख्या की विशेषता बता रहे हैं यहाँ पर हमें। तो ऐसे चिड़िया कौन सी है, पंखों वाली, दराज कौन सा ऊपर वाला, चिड़िया नीले पंखों वाली, दराज सबसे ऊपर वाला, तो ये विशेषता है। ऐसे हमें इसकी भी लिखनी है। मोरो, मोरो वाला बाग, यानी कि हम लिख सकते हैं सुंदर, सुंदर मोरों वाला बाग, ऊँचे पहाड़ों वाला घर, रंग बिरंगे फूलों वाली क्यारी, छोटे स्कूल वाला रास्ता, बहुत हंसने वाला बच्चा या धनी मूछों वाला आदमी। ठीक है, विशेषता तो आप अपनी तरफ़ से भी लिख सकते हो और ये भी लिख सकते हो आप।
अब यहाँ पे भी हमें नीचे विशेषता ही बतानी है, इसके अंदर भी। ये लिखा है, वह चिड़िया डैश जुड़ी के दाने रुचि से खा लेती। अब जो डाग डाग दे रखा है ना, ये हमें इसके अंदर, इसके जो देखो यहाँ लिखा हुआ है, कविता के इन पंक्तियों के मोटे छापे वाले शब्द को ध्यान से पढ़ो। पहले वाक्य में रुचि से, यानी कि पहले रुचि से खाने के ढंग, खाने के ढंग की बात हो रही है ना, यानी कि जो खाने का जो तरीका है उसको एक्सप्लेन कर रही है, ठीक है। यहाँ पर हमें जो है वो विशेषता बताई जा रही थी और यहाँ पे हमें विशेषण की बात हो रही है। यहाँ पे हमें संज्ञा की विशेषता बतानी होती है, जिसको हम विशेष्य भी कहते हैं। विशेषण, ये देखो यहाँ पे लिखा हो ना, ये ये हमें बताना था विशेषण, ठीक है। और यहाँ पे हमें क्रिया विशेषण, यानी कि जो यहाँ पे क्रिया हो रही है, जैसे खाना जो है खाने की बात हो रही है, खाने का ढंग, वो तो क्रिया है, वो किस तरीके से रुचि लेती थी उससे, तो ये क्रिया विशेषण हो गई। रस उंडेल कर, अब रस उंडेलना क्या है, गाने के ढंग को बताता है कि जो गाना गाती थी उस तरह से गाती थी जैसे रस उंडेल रही हो, तो वो क्रिया विशेषण बता रहा है। रस उंडेलना और रुचि से ये क्रिया विशेषण बताता है। और ये हमने जो ऊपर किया था, ये हमें संज्ञा के बारे में विशेष मतलब विशेषता बता रहा था संज्ञा की, तो ये विशेषण हो गया और ये क्रिया विशेषण हो गया। ऐसे ही सोनाली जल्दी जल्दी मुंह में लड्डू ठूसने लगी, तो लड्डू मुंह में ठूसने लगी क्या है, जल्दी जल्दी, तो क्रिया विशेषण क्या है, जल्दी जल्दी। गेंद लुढ़कती हुई झाड़ियों में चली गई, लुढ़कती हुई मतलब क्रिया विशेषण। भूकंप के बाद जनजीवन धीरे धीरे सामान्य होने लगा, धीरे धीरे हो गया हमारा क्रिया विशेषण। यानी कि जो काम कोई हो रहा है ना, उस काम के बारे में जो बात हो रही है उसको क्रिया विशेषण कहेंगे। जैसे कि यहाँ पे मुंह में लड्डू जो ठूस रही है वो कैसे कर रही है, धीरे या जल्दी, तो जल्दी कर रही है। जो गेंद लुढ़क रही है वो कैसे लुढ़क रही है, सॉरी गेंद जो है वो झाड़ियों में चली गई, कैसे चली गई, लुढ़कती हुई चली गई, तो ये क्रिया विशेषण हो गया। अब भूकंप के बाद जो जनजीवन है वो सामान्य हो रहा है, एक काम हो रहा है, सामान्य हो रहा है, तो वो धीरे धीरे हो रहा है, तो धीरे धीरे हमारा क्रिया विशेषण हो गया। कोई सफेद सी चीज धप से आंगन में गिरी, कोई चीज गिरी है, गिरी मतलब क्रिया विशेष, सॉरी क्रिया, और कैसे गिरी, धप से गिरी, तो क्रिया विशेषण। टॉमी फुर्ती से चोर पर झपटा, अब टॉमी जो है वो झपटा है, झपटा एक क्रिया है, और कैसे झपटा, फुर्ती से, तो क्रिया विशेषण हो गया। तेजिंदर सहम कर कोने में बैठ गया, बैठा कैसे, सहम कर, तो सहम कर हमारा क्रिया विशेषण। आज अचानक ठंड पड़ गई, अचानक क्या है हमारा क्रिया विशेषण, ठीक है। तो यहाँ पर जो है हमारी एक्सरसाइज, सॉरी हमारा एक चैप्टर वन पोएम जो है वो कंप्लीट हो जाता है। होपफुली आपको हमारी वीडियो हेल्पफुल लगी होगी। वीडियो हेल्पफुल लगे तो प्लीज इसे लाइक शेयर सब्सक्राइब करें। Thank you.